नमस्कार, Teachers Academy से मैं हूँ अम्बरीश शुक्ल। हमारे व्हाट्सएप पर अगर आप मैसेज भेजते हैं तो मैं आपको विभिन्न कोर्सेज के फ्री टेलीग्राम ग्रुप में जोड़ लूँगा। हमारा व्हाट्सएप नंबर है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस, जो कि थंबनेल पर लिखा हुआ है। इस पर आप व्हाट्सएप कर दीजिए यदि आप सी टेट की तैयारी करना चाहते हैं, यूपी टेट की तैयारी करना चाहते हैं, सुपर टेट की तैयारी करना चाहते हैं, यूजीसी नेट प्रथम प्रश्न पत्र की तैयारी करना चाहते हैं, टीजीटी पीजीटी 2019 की तैयारी करना चाहते हैं, टीजीटी हिंदी की तैयारी करना चाहते हैं, यूजीसी नेट हिंदी की तैयारी करना चाहते हैं, एसएसटी की तैयारी करना चाहते हैं, ज्योग्राफी से जेआरएफ नेट की तैयारी करना चाहते हैं, तो एक ही व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप मुझे अपना विषय लिखकर भेज दीजिए, मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप से जोड़ लूँगा। आज की सबसे बड़ी खबर है कि LT ग्रेड रिजल्ट हेतु जो धरना प्रदर्शन किया गया आयोग के गेट पर, वो एकदम सफल रहा। सफल इस मायने में रहा क्योंकि बहुत अधिक संख्या में छात्र वहां पहुंचे। सुबह से ही छात्रों का तांता लगा रहा और आयोग को ये बात मालूम चल गई कि छात्र में कितनी एकता है, छात्रों में कितनी ज़्यादा एकता है, इस चीज़ की भनक आयोग को लग गई है। कल मेरा मानना है कि इससे दो गुना छात्र कल आयोग के गेट के सामने पहुंचेंगे, शांतिपूर्ण ढंग से धरना प्रदर्शन करेंगे, अपनी बातों को वहां सौंपेंगे और आयोग को झुकना पड़ेगा और आने वाले 10 दिनों में लगातार प्रतिदिन एक रिजल्ट घोषित करना होगा। 10 रिजल्ट बाकी हैं, प्रत्येक दिन एक रिजल्ट घोषित कर उसका शेड्यूल जारी कर दें। इस तारीख को ये रिजल्ट घोषित होगा, इस तारीख को ये रिजल्ट घोषित होगा, इस तरीके से एक एक रिजल्ट वो जल्दी से जल्दी घोषित कर सकते हैं। तो आपकी संख्या पर निर्भर करेगा आयोग का निर्णय। तो आप लोग इलाहाबाद से हैं, इलाहाबाद के आसपास ज़िलों से हैं, यदि आप कल पहुंच सकें तो पहुंचिए, क्योंकि ये लड़ाई केवल हमारी नहीं, ये लड़ाई केवल आपकी नहीं, ये लड़ाई सभी छात्रों की है, उन दस हज़ार छात्रों की है जो LT ग्रेड टीचर बनने की कगार पर बैठे हुए हैं। तो कल आप सब जरूर पहुंचिए और धरने को सफल बनाइए और रिजल्ट की मांग करिए कि जल्दी से जल्दी रिजल्ट आ सके। दूसरी सूचना है, बड़ी हास्यास्पद सूचना है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती BTC मोर्चा की रिट। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो बीएड को शामिल किया गया है उसको BTC वाले बंधुओं ने अवैध घोषित करते हुए उसके लिए रिट दायर किया है और रिट, उस रिट में छः संस्थाओं को पार्टी बनाया गया है।
मैं इस पे केवल इतना कहना चाहूँगा कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती हुए कितना दिन हो गया, अब केवल इसी तरह के काम होंगे। और बीएड को बाहर करने के लिए भी तो कितनी ज़्यादा रिट दायर की जा चुकी है, अब फिर से एक और रिट दायर कर दी गई है। बहुत सारे ऐसे संगठन, संस्थाएँ, ऐसे ग्रुप हैं जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बहाने चंदा ले लेकर कोर्ट में मुकदमा दायर करने के लिए बहुत मोटी रकम कमा चुके हैं। तो आप लोगों को सावधान रहना है ऐसे ग्रुप से जो आपका केवल प्रयोग आपके चंदे के लिए करते हैं। तो मित्रों, चाहे बीएड पास हो, चाहे बीटीसी पास हो, आप, आपको अपनी नैतिकता के आधार पर, अपनी बुद्धि के आधार पर ही पैसा देना है। एक चीज़ और आप ध्यान रख लीजिए कि अगर आपने भारतीय जो राजपत्र है उसके चुनौती दिया तो आपने भारतीय संविधान को चुनौती दिया है, आपने बाबा साहब को चुनौती दिया है, तो आप सब के साथ क्या होगा, क्या निर्णय आएगा, वो कोर्ट के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन बुद्धि, मति और विवेक का प्रयोग करके ही आप लोग कोई काम करिए। साथ ही साथ अगर इसी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पर आपको मुकदमा करना था तो सार्थक मुकदमा अगर हो जाता, अगर एक मुकदमा हो जाता जो बची हुई सीटें हैं उसको इसमें जोड़ने के लिए आप मुकदमा कर देते। दूसरा मुकदमा आप कर सकते थे कि शिक्षा मित्र, बीएड और बीटीसी सबको अलग-अलग सीटें दे दिया जाए, बीएड को अलग सीटें, बीटीसी को अलग, भाई अलग-अलग सीटें आप प्रोवाइड करवा दीजिए। उसके बाद बता दीजिए कि इतनी इतनी सीटें सबको मिलेंगी, इसके बाद सीटें कम या ज़्यादा होंगी तब फिर आप उसमें दूसरे लोग एक दूसरे में जा सकेंगे। तो एक आधार बन जाए जिससे जो बीएड बीटीसी की आपसी लड़ाई है कम से कम वो ख़त्म हो सके। आप लोग लड़ाई को ख़त्म नहीं करना चाहते हैं, लड़ाई को और बढ़ाना चाहते हैं। तो इसी लड़ाई का फ़ायदा सरकार उठा रही, सरकार चाहती भी थी और सरकार अपने मनसूबे में सफल है। वो चाहती थी कि बीएड बीटीसी और शिक्षा मित्र आपस में लड़ें जिससे ये वैकेंसी हो न पाए और इस वैकेंसी को मैं चुनावी मुद्दे के तौर पर सबके सामने प्रस्तुत करूँ, और उसमें अभी तक सरकार सफल है और सभी अभ्यर्थी असफल हैं। तो जो उन्होंने सोचा आप वो कर रहे हैं और ये जो पैसा फालतू में व्यय हो रहा है वो सही मुकदमे के लिए होता तो मैं समझता हूँ कि एक अच्छा रिजल्ट ज़रूर आ जाता। तो मित्रों, आप सबको खुद निर्णय लेना है कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। बहरहाल गुरुवार को इसका केस लगा हुआ है, तो जैसे ही गुरुवार को इसके केस के विषय में क्या सुनवाई होती, क्या रिजल्ट आता है, पूरी अपडेट के साथ मैं उपस्थित रहूँगा और आपको बताऊँगा कि क्या स्थितियाँ हुई।
इस पर अभी जो उनहत्तर हज़ार के लिए सरकार डबल बेंच में जाने वाली है, अभी केवल अफवाहें उड़ रही हैं, सरकार ने स्पष्ट तौर पर अभी कहीं नहीं कहा है। उत्तराखंड के समाचार चैनल में भी एक आध जगह इस तरह की बात आई है कि उन्होंने कहा है, लेकिन सरकार ने इस तरह से कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाकर इन बातों को स्वीकार नहीं किया है। तो अभी तक ना तो कोई बीएड वाले ही या ना BTC वाले ही गए हैं कि वो इस चालीस पैंतालीस को चुनौती दें डबल बेंच में। तो अभी तक ये दो बड़ी सूचना मैंने आपको दिया। अब आप इस वीडियो को सभी ग्रुप्स में भेज दीजिए, जिससे अधिक से अधिक छात्र कल LT ग्रेड रिजल्ट के लिए वहां पर पहुंच सके। कम से कम जितने बीएड के ग्रुप हैं उसमें वीडियो शेयर कर दीजिए, जो भी छात्र हैं वो आ सकें। और दस हज़ार छात्रों के भविष्य की बात है, दस हज़ार की अगर नौकरी लग जाएगी तो आप सोचिए वो ऐसे दस हज़ार छात्र छटेंगे जो उनहत्तर हज़ार में से जो उसमें प्रबल दावेदार हैं, तो दस हज़ार कम होंगे, मतलब मेरिट भी कम हो जाएगी। इसलिए जो लोग इसमें एप्लीकेंट नहीं भी हैं या उनका चयन नहीं भी हो रहा है, वो लोग भी आएँ और धरने प्रदर्शन में शामिल हों, जिससे रिजल्ट जितना जल्दी आएगा, जिसकी नौकरी LT ग्रेड में लग जाएगी, निश्चित तौर पर प्राथमिक विद्यालय में वो नहीं जाएगा। तो ये एक छोटी सी सूचना थी मित्रों, इसी तरह की सूचनाएं हम आपको देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।